नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे संसकार चैनल में, दोस्तों अगर अपने जिन्दगी में कुछ नया सीखना चाहते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा. सूर्य ग्रहन दोहजार चौबीस, दोस्तों साल का पहला सूर्य ग्रहन आठ अपरेल दोहजार चौबीस को लगने वाला है. ये ग्रहन काफी खास माना जा रहा है, क्योंकि इस दिन इतना लंबा सूर्य ग्रहन लगने वाला है. माना जा रहा है कि ऐसा सूर्य ग्रहन करीब 50 साल पहले लगा था बता दें कि सूर्य ग्रहन की पूरा अवधी 5 घंटे 25 मिनट की है जिसमें से करीब 7.5 मिनट ऐसे होंगे जब धर्ती में अंधेराचा जाएगा जाने भारत में नजर आएगा की नहीं इसके साथ ही सूतक काल का समय से लेकर हर एक बात दोस्तों सूर्य ग्रहन की सही डेट और समय साल का पहला सूर्य ग्रहन 8 अप्रेल 2024 को लगेगा भारतिय समय के अनुसार रात 9 बचकर 12 मिनट से 9 अप्रेल को 2 बचकर 22 मिनट तक ग्रहन रहने वाला है इस सूर्य ग्रहेन की कुल अवधी 5 घंटे 10 मिनट की होगी वहीं अमेरिका, मैक्सिको, कनाडा, आयरलैंड, इंगलैंड जैसे देशों में सूर्य ग्रहेन के समाई की बात करें तो दोपहर सवा 2 बजे से शुरू हो जाएगा बता दिं की साल का पहला सूर्य ग्रहेन पूर्ण होगा इसे खगरास सूर्य ग्रहेन भी कहते हैं इस स्थिती में चंद्रमा, प्रित्वी और सूर्य के बीच आ जाता है ऐसे में सूर्य का प्रकाश धर्ती में जाने के लिए कुछ समाई के लिए रुक जाता है और चंद्रमा की पूरी छाया प्रित्वी पर पड़ती है, जिससे अंधिरा छा जाता है ऐसे में ये पूर्ण सूर्य ग्रहन के रूप में दिखाई देता है हिंदू शास्त्रों के अनुसार किसी भी ग्रहन के शुरू होने के कुछ घंटे पहले सूतक काल शुरू हो जाता है सूर्य ग्रहन की बात करें तो सूतक काल करीब 12 घंटे पहले शुरू हो जाता है और समापन के बाद ही समाप्थ होता है इस दोरान किसी भी प्रकार के शुब कामों को करने की मना ही होती है हालांकि ये सूर्य ग्रहन भारत में नजर नहीं आ रहा है ऐसे में सूतक काल मान्य नहीं होगा भारत में सूर्य ग्रहन नहीं लेकिन पड़ेगा राशियों पर असर दोस्तों, साल का पहला सूर्य ग्रहेन भारत में नजर नहीं आने वाला है ऐसे में सूतक काल मान्य नहीं होगा लेकिन बारह राशियों के जीवन पर इसका असर जरूर पड़ेगा बता दें कि सूर्य ग्रहेन हस्त नक्षत्र और कन्या राशी में हो रहा है इसके साथ ही चंद्रमा बुध और केतु के साथ कन्या राशी में ही स्थिती है इसके साथ ही गुरु ग्रहस्पती की पूरी द्रिष्टी पड़ रही है इसके साथ ही सूर्य का द्वितिय भाव में शुक्र और शष्ठ भाव में वक्री शनी विराजमान रहेंगे ऐसे में कुछ राशी के जातों को लाब मिलेगा, तो कुछ राशी के जातों को मानसिक शारिरिक तनाव का सामना करना पड़ सकता है इसके साथ ही वैवाहिक जीवन में तनाव उत्पन हो सकता है आर्थिक चुनौतियों भी आ सकती है इसलिए थोड़ा सचेत रहने की जरूरत है